व्हाट्सअप गाइस, बहुत सारे स्टूडेंट्स परेशान चल रहे हैं, मतलब उनको कंप्यूटर सर्टिफिकेट से लेकर बहुत सारे डाउट्स हैं। तो मैं आज इससे संबंधित हालांकि वीडियो ही बना दे रहा हूं। मैंने इससे पहले दो तीन महीने पहले एक वीडियो भी बनाया था, लेकिन शायद आप लोगों को वो वीडियो मिला नहीं, वो आपके पास पहुंचा नहीं, रीच नहीं हुई, इसलिए मैं फिर से वीडियो बना दे रहा हूँ। मतलब बहुत स्टूडेंट परेशान है कि Allahabad High Court की जो A R O R O की भर्ती जो आती है, क्या इसमें ओ लेवल कंपलसरी है या ट्रिपल सी कंपलसरी है, मतलब सब उल्टे सीधे सवाल। मैं आप दो तीन मिनट का समय दें, मैं आपके सभी डाउट्स क्लियर कर दूंगा अगर आपके भी यही सवाल हैं तो। देखिए, वीडियो शुरू करने के पहले अगर आपके भी दिमाग में कुछ कुछ ऐसे ही सवाल हैं Allahabad High Court जॉब से संबंधित या कुछ और भी सवाल है सरकारी नौकरी से संबंधित, तो आप कमेंट सेक्शन में अपने सवालों को लिखिए। जो भी नेक्स्ट वीडियो मैं बनाऊंगा आपके सवालों का समाधान करूंगा। प्लस आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। जो भी वीडियो हमारे चैनल के माध्यम से आपको दिया जाएगा वो जेन्युइन होगा, फेक वीडियो नहीं होगा, ठीक है। प्लस आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपको study material free of cost चाहिए, इंग्लिश की word power free of cost चाहिए, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी हुई है। प्लस मैंने आप आप लोगों के लिए मैंने एक चीज़ आसान कर दी है। आसान ये की है कि जो आप लोग सवालों के लिए मतलब इधर उधर जो आप लोग अदर अदर चैनल्स में जाते हैं, तो देखिए मैंने एक प्लेलिस्ट बना दी है हाई कोर्ट से संबंधित, Allahabad High Court जॉब से संबंधित मैंने प्लेलिस्ट ही बना दी है। आपके जो भी सवाल हैं, जो भी आपके डाउट्स हैं, सब मैं इसमें डाल दूंगा। आपका जब भी मन करे तो आप मेरे चैनल पर जाइए, playlist Allahabad high court jobs open कीजिए, इसमें आपके सभी डाउट्स मैं क्लियर किया होऊंगा, ठीक है। और प्लस स्ट्रेटजी के बारे में कुछ लोग पूछ रहे हैं, तो देखिए स्ट्रेटजी वाली भी भी प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो आप लोग स्ट्रेटजी वाली भी प्लेलिस्ट देख सकते हैं। इसके अलावा टाइपिंग टिप्स, जिनको टाइपिंग में थोड़ा टिप्स चाहिए, उससे संबंधित भी कौन सा मटेरियल, कैसा हमको मैटर टाइप करना है, क्या करना है, सब उससे संबंधित भी मैंने आपको वीडियो प्रोवाइड किए हैं, उसकी भी प्लेलिस्ट बनी हुई है टाइपिंग टिप्स से संबंधित, ठीक है। तो आप लोग ये प्लेलिस्ट देखिए, इसमें वीडियोज आपके पड़े हैं काम के, ठीक है। आप वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, ये कैंडिडेट परेशान चल रहे हैं कि सर मेरे पास ट्रिपल सी है या ओ लेवल है, मतलब क्या लेना है। तो देखिए मैं बता दे रहा हूँ। देखिए डिग्रियाँ कितनी तरह की होती हैं, मैं इसमें आपका समय बर्बाद नहीं करूँगा, बस ये बता दे रहा हूँ। जिसके पास सिंपल डिग्री है, सिंपल डिग्री मतलब जिसने केवल बी ए किया है या बी कॉम किया है या कोई भी डिग्री जिसके पास है, बी ए बी कॉम या बी एस सी, सिंपल, ठीक है, सिंपल सी जिसके पास डिग्री है, मतलब जिसने कंप्यूटर का विषय नहीं पढ़ा अपने ग्रेजुएशन के दौरान। जिस भी कैंडिडेट ने ग्रेजुएशन के दौरान कंप्यूटर का विषय नहीं पढ़ा है तो उसको अलग से कंप्यूटर की क्वालिफिकेशन लेना अनिवार्य है, चाहे वो ट्रिपल सी करें, चाहे वो ओ लेवल करें, चाहे वो पी जी डी सी ए करे, चाहे वो डी सी ए करे एक साल वाला, चाहे वो छः महीने वाला डिप्लोमा करे। कंडीशन ये है कि आपके पास जो भी सर्टिफिकेट या डिप्लोमा होगा वो रिकॉग्नाइज्ड, गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट से या यूनिवर्सिटी से होना चाहिए। एक बात मैं आपको और बता दे रहा हूं, कोई जरूरी नहीं कि आपके पास सर्टिफिकेट नीलिट का हो या डोएक डोएक का हो। देखिए नीलिट और डोएक दोनों एक ही चीज़ है, ठीक है। नाम पहले क्या नाम था, अब नीलिट नाम हो गया, पहले डोएक नाम था, ठीक है। कोई ज़रूरी नहीं कि आपका सर्टिफिकेट जो हो वो नीलिट से ही हो। अगर आपके पास ट्रिपल सी किसी भी यूनिवर्सिटी से है तब भी आपका अलाउ है। बहुत सारी यूनिवर्सिटी ट्रिपल सी सर्टिफिकेट देती हैं, जैसे उत्तर प्रदेश राष्ट्रीय टंडन यूनिवर्सिटी ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट देती है, ठीक है, तब भी आपका सर्टिफिकेट अलाउ है, एलिजिबल है। आपने ओपन किया है चाहे रेगुलर किया हो, कोई मतलब नहीं, सब अलाउ है, ठीक है, समझ गए। अब ये हो गया सिंपल ग्रेजुएशन जिसने सिंपल किया था। अब मैं बात करता हूं जिसके पास स्पेशल डिग्री है। स्पेशल मतलब जिसने बीएससी IT किया है, मतलब बीएससी IT जिस जिसकी डिग्री है, या जिसके पास B S C C S computer science जिसके पास है, तो आपको अलग से कंप्यूटर की डिग्री लेना अनिवार्य नहीं है, अलग से कंप्यूटर का सर्टिफिकेट लेना अनिवार्य नहीं है। क्यों? क्योंकि आपने ऑलरेडी अपने ग्रेजुएशन के दौरान कंप्यूटर का विषय पढ़ा है और आपकी मार्कशीट में कंप्यूटर के मार्क्स भी शो हो रहे होंगे, ठीक है। सिंपल सी बात है, जिसके पास बीएससी IT या बीएससी सीएस जिसके पास है उसको अलग से कंप्यूटर का कोई भी सर्टिफिकेट, डिग्री, डिप्लोमा नहीं लेना है, ठीक है। बस आपके सर्टिफिकेट, आपके मार्क्स, जो आपके पास रिजल्ट होगा, जो आपके पास बीएससी वाला, उसमें आपके मार्क्स शो हो रहे होंगे कंप्यूटर के, ये प्रूफ है आपके लिए, ठीक है, ये हो गया। अब तीसरी बात करता हूं जिसने बीसीए किया है। बीसीए वाले कैंडिडेट्स के लिए सिंपल सा आप जानते होंगे, आपने तो तीन साल ग्रेजुएशन पढ़ा है भाई, बैचलर इन कंप्यूटर एप्लीकेशन, तो अंडरस्टूड है कि जब आपने तीन साल कंप्यूटर पढ़ा है तो आपको अलग से क्यों करना है ट्रिपल सी। आपको ना अलग से ट्रिपल सी लेना है, ना आपको अलग से ओ लेवल लेना है, ना अलग से आपको डिप्लोमा करना है। आपने ऑलरेडी अपने ग्रेजुएशन के दौरान तीन साल कंप्यूटर ही पढ़ा है, आपकी मार्कशीट वही है, ठीक है। तो आपको अलग से कुछ भी कंप्यूटर की क्वालिफिकेशन नहीं लेना है। हाँ, डाउट क्यों होता है स्टूडेंट को, बीसीए वालों को? देखिए कहीं कहीं अनिवार्य कर देता है कि हमको ओ लेवल ही चाहिए। कुछ कुछ डिपार्टमेंट हैं, जैसे आ, आप जानते होंगे कि UPPSC वाले में आ, ओ लेवल ही मांगता था, ओ लेवल के अलावा उनको कुछ नहीं चाहिए था। लेकिन आपको पता है Allahabad High Court में ओ लेवल कंपलसरी नहीं है। ओ लेवल के अलावा अगर आपके पास सिंपल डिग्री है, अगर आपने कंप्यूटर नहीं पढ़ा है अपने ग्रेजुएशन के दौरान, तो आपके पास ट्रिपल ओ लेवल नहीं है तो आप ट्रिपल सी भी है तब भी चल जाएगा, पीजीडीसी है तब भी चल जाएगा, डीसी है तब भी चल जाएगा, ठीक है। तो बीसीए वालों के लिए कुछ नहीं चाहिए, सिंपल आपका ग्रेजुएशन भी है और ग्रेजुएशन आपका कंप्यूटर डिग्री के साथ है, तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि बीसीए में आपने तीन साल कंप्यूटर पढ़ा है तो आपको अलग से कोई भी कंप्यूटर की क्वालिफिकेशन नहीं लेनी है, ठीक है। ये डाउट मैंने क्लियर कर दिया है। अब कुछ लोग पूछते हैं सर हमने बीटेक किया है। देखिए ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड सवाल है, ये जो बीटेक जो भी स्टूडेंट किए हैं उनके लिए मैं बता दे रहा हूँ। देखिए बीटेक भी कई तरीके के होते हैं, ठीक है। जैसे एक हो गया सीएस, एक हो गया IT, एक हो गया बायोटेक्नोलॉजी, ठीक है। बायोटेक्नोलॉजी जनरली आपको पता है कि आप लोग, मैं बायोटेक्नोलॉजी की बात बाद में करता हूँ, पहले मैं सीएस और IT की बात करता हूँ। सीएस और IT जिसके पास जो भी बीटेक के कैंडिडेट हैं जिन्होंने सीएस और IT से अपना बीटेक किया है, आपको अलग से कंप्यूटर की कोई भी सर्टिफिकेट, कोई भी डिप्लोमा नहीं लेना है। क्यों नहीं लेना है? क्योंकि आपने ऑलरेडी कंप्यूटर साइंस आपकी ब्रांच थी, आपकी ऑलरेडी IT branch थी, तो आपको अलग से कंप्यूटर का सर्टिफिकेट डिप्लोमा नहीं लेना है। वहाँ अलाउ है, वहाँ एक्सेप्ट होगा। मेरा एक दोस्त दो हज़ार अठारह में सेलेक्ट हुआ था, उसकी सीएस ब्रांच थी, उसको अलाउ किए थे, उसको एक्सेप्ट किए थे, प्रूफ मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है। तो जिसके पास बीटेक सीएस IT है उसको कोई दिक्कत नहीं। अब मैं बात करता हूं अलग ब्रांचेस की। किसी ने मैकेनिकल इंजीनियरिंग से किया है, किसी ने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से किया है, किसी ने सिविल इंजीनियरिंग से किया है, किसी ने केमिकल इंजीनियरिंग से किया है, किसी ने बायोटेक्नोलॉजी से किया है, अलग अलग जो ब्रांच है इंजीनियरिंग की। देखिए एक बात मैं आपको बता दे रहा हूं, सबको पता है कि बीटेक वाले कंप्यूटर पढ़ते हैं, एक सेमेस्टर पढ़ते हैं, ठीक है। तो बस कंडीशन ये होनी चाहिए कि अगर आपने कंप्यूटर पढ़ा है, कंप्यूटर का अगर आपने एग्जाम दिया है तो मार्कशीट में आपके मार्क्स शो होने चाहिए। मान लीजिए आपने मैकेनिकल इंजीनियरिंग से बीटेक किया है, आपने एक सेमेस्टर अगर कंप्यूटर पढ़ा है तो एक सेमेस्टर जो आपने एग्जाम दिया होगा कंप्यूटर का, उसके मार्क्स आपके किसी भी सेमेस्टर में शो होने चाहिए। अगर वो मार्क्स शो हो रहे हैं तो वो प्रूफ है आपके लिए, ठीक है। आप उसको शो कर सकते हो, ठीक है। आप दिखा सकते हो वहां जाके, जब आपका डीवी होगा तो आप दिखा सकते हो कि देखिए सर मैंने सेकंड सेमेस्टर में कंप्यूटर का एग्जाम दिया है, ये मार्कशीट में मार्क्स शो हो रहे हैं। तब वो आपको अलाउ करेंगे, तब वो आपको एक्सेप्ट करेंगे, ठीक है। क्योंकि ये बहुत सवाल है, बहुत सारे कैंडिडेट्स को ये सवाल है कि जब बीसीए वालों को अलाउ करते हैं तो बीटेक वालों को क्यों अलाउ नहीं करते। क्योंकि देखिए ये यहाँ पे ना आपको पता है इंडिया में थोड़ा पढ़े लिखे लोग कम हैं, ठीक है। क्योंकि बीटेक का मतलब लोगों को पता है बैचलर इन टेक्नोलॉजी होता है। टेक्नोलॉजी आपको पता है, टेक्नोलॉजी जिसके पास टेक्नोलॉजी का ज्ञान होगा उसके पास कंप्यूटर का तो ज्ञान होगा ही, लेकिन फिर भी यहाँ पे आ, जानते हैं ना कि थोड़ा सा यहाँ पे रटंत विद्या लोग, बुकिश लोग ज़्यादा सोचते हैं ना, लोग प्रैक्टिकल सोचते नहीं हैं, तो स्टूडेंट को परेशान करते हैं। हालांकि बीटेक वालों को अलाउ कर देना चाहिए लेकिन फिर भी अलाउ नहीं करते हैं, सीएस और IT वालों को ही अलाउ करते हैं और बाकी सब अदर ब्रांचेज वालों को परेशान करते हैं। तो आप लोगों के मैं एक बात मैं बता रहा हूँ कि अगर बीटेक वाले जो अदर ब्रांचेस से किए हों, जो मैकेनिकल से किए हों या जो इलेक्ट्रिकल से किए हों या जो सिविल से किए हों, अगर आपकी मार्कशीट में कंप्यूटर के मार्क्स शो हो रहे हैं, अगर आपने अपने ग्रेजुएशन के दौरान कंप्यूटर पढ़ा है, वो तो आपने पढ़ा है आपको पता है, ग्रेजुएशन के दौरान अगर आपने कंप्यूटर का एग्जाम दिया है और उसके मार्कशीट उसके मार्क्स मार्कशीट में शो हो रहे हो, चाहे वो फर्स्ट सेमेस्टर की मार्कशीट हो, चाहे थर्ड सेमेस्टर की हो, चाहे फोर्थ सेमेस्टर की हो, किसी भी सेमेस्टर में अगर आपने कंप्यूटर का एग्जाम दिया है उसके मार्क्स शो हो रहे हो, तो आपको अलग से कंप्यूटर का सर्टिफिकेट नहीं लेना है, अलग से आपको कंप्यूटर का डिप्लोमा नहीं लेना है, क्योंकि आपने ऑलरेडी उसका एग्जाम दिया है और प्रूफ के तौर पर आपके मार्क्स मार्कशीट में शो हो रहे हैं। लेकिन लेकिन अगर आपके मार्क्स मार्कशीट में शो नहीं हो रहे हैं, भले ही आपने कंप्यूटर पढ़ा हो अपने बीटेक के दौरान, लेकिन बीटेक की किसी भी सेमेस्टर की मार्कशीट में आपके मार्क्स शो हो शो नहीं हो रहे हैं कंप्यूटर के, तो फिर आपको उस कंडीशन में अलग से कंप्यूटर का सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा। ठीक है, आप अलग से ट्रिपल सी आपको करना पड़ेगा, क्योंकि वहां पे नहीं मानते हैं, वहां पे डीबी में बाहर कर देंगे। दो हज़ार अठारह में एक कैंडिडेट था जिसने मैकेनिकल इंजीनियरिंग से किया था बीटेक, और तो उसका जिसने डीवी किया था वो बहुत ही मतलब हेल्पफुल पर्सन था, जिसने भी डीवी किया था, दो लोगों ने डीवी किया था। हालांकि उस बंदे ने एम एन I T से बीटेक किया था, तो उस, आ, उस उसके डीवी में उसको अलाउ कर दिया। अलाउ क्यों कर दिए? क्योंकि देखिए अब ये तरह तरह की बात होती है ना, आपका डीवी कौन कर रहा है। अगर पढ़ा लिखा इंसान आपका डीवी कर रहा होगा, ठीक है, नॉलेजफुल पर्सन अगर आपका डीवी कर रहा होगा तो आपको अलाउ कर देगा कि चलो ठीक है, आपने एम एन I T से बीटेक किया है और मैकेनिकल इंजीनियरिंग है तो क्या दिक्कत है, कंप्यूटर का नॉलेज तो है ही है। तो उसको उन्होंने अलाउ कर दिया था, बस ये कह दिया था कि छः महीने के अंदर आप ट्रिपल सी आप हमको दे दीजिएगा, छः महीने के अंदर हम आ, उसको लगा देंगे, तो मतलब उसको अलाउ कर दिया था, ठीक है, उसको बाहर नहीं किया था। लेकिन दो हज़ार उन्नीस के दौरान एक कैंडिडेट की कॉल आई मेरे पास, उसने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से किया था, ठीक है, और एक मैकेनिकल इंजीनियरिंग से किया था। दो कैंडिडेट ऐसे थे जिनको डीवी में बाहर किया है, ठीक है, जिनको डीवी में बाहर किया है, ठीक है। हालांकि अब पता नहीं उन्होंने उसके बाद बात नहीं हुई है, क्योंकि फाइनल रिजल्ट आने के बाद डीवी हुई है, ठीक है, तो उनको अलाउ किया कि नहीं किया, लेकिन बहुत तामझाम उनके साथ हुआ, उनको मतलब आ, बाद में टाइम दिया कि नहीं दिया ये मुझे नॉलेज नहीं है, लेकिन तामझाम बाद में हो जाएगा। इसलिए बेहतर है कि जिसके पास बीटेक की अलग डिग्री है, अलग ब्रांचेस से डिग्री है, अगर आपके कंप्यूटर में मार्क्स शो नहीं हो रहे हैं तो बेहतर यही है कि आप लोग अलग से तीन महीने का सर्टिफिकेट ले लें ट्रिपल सी का। अगर आप चाहते हैं कि आपके साथ तामझाम ना हो तो ये कंफर्म कीजिए, ये सुनिश्चित कीजिए कि आपके मार्कशीट में कंप्यूटर के मार्क्स शो हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं। अगर शो हो रहे हैं तो वो प्रूफ है, तो आपको अलग से नहीं करना है, और अगर नहीं शो हो रहे हैं तो आप कृपया करके ट्रिपल सी कर लीजिए, तीन महीने का कोर्स है, ठीक है। और प्लस कुछ लोग हिंदी टाइपिंग के बारे में पूछ रहे थे, तो मैं बता दे रहा हूँ, हिंदी टाइपिंग नहीं आती है Allahabad High Court में, ARO में। ARO में इंग्लिश की टाइपिंग आती है, ठीक है, इंग्लिश की टाइपिंग आती है, और इंग्लिश की टाइपिंग में कोई भी फॉन्ट से कोई मतलब नहीं है, हिंदी की टाइपिंग में फॉन्ट से मतलब होता है, ठीक है। बाकी UPPSC की जो ARO आती है उसमें हिंदी टाइपिंग मांगता है, यूपीपीसीएल की तरफ से जो ARO आती है उसमें हिंदी टाइपिंग मांगता है, बाकी Allahabad High Court में इंग्लिश टाइपिंग ही मांगता है ARO में, ठीक है। तो ये मैंने आपके डाउट्स क्लियर कर दिए हैं।
तो आप परेशान ना हो, आपके मन में कुछ ऐसे ही सवाल हैं, कुछ ऐसे ही डाउट्स हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। मैं आपके सवालों का समाधान नेक्स्ट वीडियो में करूंगा। प्लस जो मैंने आपको प्लेलिस्ट बताई है Allahabad High Court से संबंधित कोई भी सवाल है तो आप प्लेलिस्ट में जाके तुरंत देख सकते हैं। जो भी नेक्स्ट वीडियो मैं बनाऊंगा उसी में उसी प्लेलिस्ट में डालूंगा। हमारे हमारे चैनल को आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और हमारे Telegram Channel को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मटेरियल मिल जाएगा। इस वीडियो में इतना ही। Jai Hind.